तो यह आपका होगा अध्याय या फिर बोले चैप्टर या एक्सरसाइज नाइन आप सभी जल्दी से यह बताओ कितने बच्चों के पास किताब है जल्दी बोलो यास क्या आपके पास NCRT बुक है NCRT जो किताब होती है उसका सिलेबस सभी से मैच खाता है चाहे आप UP Board से हैं, CBSC Board से हैं, विहार Board, जहारखंड Board, MP Board, किसी भी Board से हैं क्योंकि हमारे यहां जो बच्चे पढ़ते हैं, आल इंडिया से पढ़ते हैं, पूरे देश से, तो कोई Business Board का हम नहीं पढ़ाते हैं, जो मुख NCRT होता आपका National Level का वही पढ़ाया जाता है मतलब सरकारी वाला एक परकार से मानलो, राज्ये वाला नहीं, ठीक है, केंदर वाला, तो CBSC वाले जो बच्चे हैं, उनके लिए भी इंप्वार्टेंट है, CBSC Board की किताबों के कोईश्चन भी यहीं है, सेम, बस उसमें Language Hindi के मतलब बदले, इंगलिस होगी पहला कुश्चन पढ़िए, जो जो किताब लिए हैं, नितेश कुमार किताब क्यों नहीं है भाई, किताब ले के बैठो सभी, सभी के पास किताब होनी चाहिए, कलास के टाइम पे, पहला कुश्चन पढ़ते हैं, अब यहां से हम आपको दिखा भी नहीं पाएंगे, सिर् यहां पर हमें छे आकृतियां दी गई हैं, तो उनमें से हम पहले कुछ खीचने की कोसिस करेंगे, ठीक ना भाईया, देखो बागु समझो, मतलब समझो पहले इन आकृतियों को हम बनाते हैं, इसके बाद देखो आगे बाद बढ़ाते हैं, समझो सभी ध्यान से, समझो ए फिगर हैं, पहला है यह, आएसे बना है, यह यहां और यह यहां, ठीक है, इसके नाम क्या दिये गए हैं, बताओ सभी तो, सोनम देवी, बहुत अच्छे, थैंक्यू, रभी कुमार, इसके नाम बताओ तो फिगर में क्या दिया है, जिनके पास NCRT किताब नहीं हैं, वो कि किताब में, और जो आपका यह बीच वाला बिंदू है, इसका नाम क्या है, पी है, देखो, अगर आप एक कुश्चन समझ जाओगे, पहला पार्ट तो आप सारे पार्ट कर लोगे, इसमें कुछ नहीं करना है, सिर्फ और सिर्फ आपको क्या करना भाया, सीखना है, ठीक है, समझ रहो ना, एक टू कलास है, जब इसे एक कुमार, कुछ समझ में आ रही बात है न, देखो, तो कुश्चन पढ़ते हैं कहरा कि निमनलिखित आकृतियों में से, कौन सी आकृतियां, एक ही आकधार और समानतर रेखाओं के बीच इस्थित हैं, ऐसी इस्थिती म उभैनिष्ट आधार और समानतर रेखाओं लिखिये, देखो बच्चा, उभैनिष्ट बड़ा खतरनाक सब्द है न, उभैनिष्ट का मतलब होता है कौमन, इसको याद कर लो, अपना समझ लो, उभैनिष्ट जो है बड़ा कठीने कौमन आसान है न, तो कहरा कि जो यह आक चतुर्भूज है और चतुर्भूज है, उनका आधार समान है या नहीं बताओ, बोलो, बोलो, समान है कि नहीं, समझो, भैया इसमें एक चतुर्भूज है, समानतर चतुर्भूज दिख रहा कि नहीं, दिख रहा है न, एक समानतर चतुर्भूज है, A, B, C, D, है न, क्या ह समांतर चतुरभूज है ABCD बोलो है और इसके अंदर एक तिर्भूज भी है PCD है की नहीं बोलो है की नहीं तो यह क्या है एक समांतर चतुरभूज है ऐसे जो कि आपको दिख रहा है और PCD यह क्या है एक तिर्भूज है, तो यह पूछ रहा है कि इनमें कौन सी आकृती में, कौन से फिगर में इस चतुर्भूज और तिर्भूज का आधार समान है और वो दोनो वो दोनो एक ही समानतर रेखाओं के बीच बने हैं इस तरह के और भी बहुत सारे फिगर दिए गए है छे आकरतियां दी गई है बोलो है किने इसमें है न यस इसको आप लोग यस करोगे पहला यस है पहला यस है क्यों यस है कि सादू यादो समझ में आ रहा है ना ममता चाची गुड़ीबनिंग भई नाम इनका मैं ऐसे नहीं बोल रहा हूं देखो समझो है ना क्यों देखो इसका आधार अगर ले तो c-d है आधार क्या सीडी है यह बेस है और p c d या फिर p d c तिर भूज भी इसी आधार पर बना है यह चतुर्भूज जो है वो भी इसी आधार पर बना यह इस हो गया इसके अलाम जो समांतर रेखाएं है जो दो समांतर रिखाएं है CD और AB AB और CD जो है यह क्या है? पैरलल लाइन है तो इनी की बीच में तो यह तिरभूज बना है न तो यह क्या हो गया? Yes समझ गये ना? Yes लेकिन इसके पहले हमें concept सीखना जरूरी है यह तो मैंने पहला exercise का पहला question पहले करवा दिया लेकिन इसके पहले हमें क्या सीखना भाया? इसके पहले हमें concept सीखना जरूरी है और वो concept क्या है? वो concept मैं आपको बताऊँ तो ऐसे थोड़ा सा लंबा हो जाएगा आप कहो तो मैं बता दूँ या फिर इसका वीडियो दे दूँगा concept बता दूँ पहले कि नहीं concept का आपको ऐसे वीडियो दे देंगे नहीं तो आप लोगों को मजा नहीं आएगा है ना उसमें थोड़ा सा बोरिंग टाइप का लगेगा तो चलो अगला भी कुश्चन एक और करवा देते हैं आप लोग देखते ही जुड़े हैं सभी सभी छात्र इस कलास को लाइक करेंगे और दोस्तों में भी सेयर करेंगे और याद रहे कि एक जुलाई से आपका बिल्कुल स्टार्टिंग से पढ़ाया जाएगा आप लोगों को तब तक जादा फिजादा साथियों को अपने सूचित कर देना है कि पीवियार स्टडी लाबाद चैनल पर बिल्कुल फ्री की लाइब कलासे हुरी मैथमेटिक्स की घर बैठे पढ़ सकते हो बड़े प्यार से कि सिकेंड वाले में आप लोग देखो ध्यान से सिकेंड फिगर पहले बना लेते हैं देखो बाबु पढ़ाई कर लो नाम के चपकर में बहुत से बच्चे परिसान रहते हैं तो नाम के लिए मत परिसान रहो हमारी कोशिस होगी कि अगली कलासेट से आपको चित्र भी नहीं बनाना यहां पर पड़ेगा इसका भी हम आपको फोटो दिखा देंगे ऐसे टेड़ा मेड़ा आप देखो दूसरा कोश्चन है ना आपके बुक में कि नहीं है ऐसा ही कुछ है ना दूसरा बहुत गड़ब बन रहा है लेकिन चलो बना लोल फिलाल जैसे भी बन रहा है मोट को से कैसे एसका मतलब है इसका नाम है पी क्यू आर यस ठीक है बस इतना ही है इसके जो पॉइंट है अमयन है अब समझो बापी मोहंती मिनाक्षी साहू गुड इबनिंग अमित रंजन ठीक है अब यह बताओ क्या इन दोनों का जो भी इसमें दो आकृतियां आपको दिख रही है उनके आधार समान है बोलो यस है समान की नहीं हां बताओ दोनों आकृतियों के आधार समान है या नहीं बेस इक्वल है की नहीं भाई एक आकृति आपकी यह बन रही पी क्यू आरेस और एक यह बन रही म तो में और इसके जहां जहां यह मिल रहा है होसमें timber को नाम उन्होंने फिलहाल अलग छे दियार किण है कि ओ इसी पे मिल रही भाई जहां से निकली है ये figure कुछ ऐसा है मुझे कम समझ में आ रहा था ऐसा है ठीक है इनके आधार समान है नितेस जी है बिलकुल अब इनके आधार समान है दोनों के जो base है आरियस है क्या है आरियस है लेकिन क्या ये जो दो समानतर रेखाएं है आपकी समानतर चतुरभुज में PQ और RAS क्या ये इन से मिलते हुए बना है की नहीं बताओ बना है जैसे ये वाला देखो P इसमें जाके मिल रहा था ना यहां भी मिल रहा था मतलब A, B और C, D जो समानतर रेखाएं उनको touch करते हुए बना था ना बना था ना तो क्या करोगे इसमें लिख दोगे नू ये नहीं है क्यूं नहीं है किताब जो भी साथी लिये हैं जितने भी छाद्र बुक लिये NCRT कि उनको समझ में आएगा किताब काँ पी लेके नहीं आओगे तो हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं है समझ रहे हो ना इसलिए किताब लेकर के जुडो कलास में पढ़ो प्यार से समझो बीना किताब के आओगे तो कुछ नहीं होगा समझ रहे हो ना चलो तो ये नो हो गया क्योंकि इसका आधार तो दोनों का समान है लेकिन जो ये बात करें दोनों समांतर रेखाएं हैं ये इन से होते हुए नहीं बन रहा है और कुश्चन में क्या कह रहा था मैं एक बार फिर से पढ़ दे रहा हूँ अभ्यास या exercise 9.1 का पहला कुश्चन है कह रहा कि निम्लिकित आकृतियों में से कौन सी आकृतियां एक ही आधार और एक ही समांतर रेखाओं के बीच इस्थित हैं ऐसी इस्थिती में उभ्यनिष्ट आधार और दोनों समांतर रेखाओं लिखिये अच्छा चलो बताओ एटू कलासेज यसो सोनी संतोस बही नाम तुन्होंने बड़ा गंदा टाइप का लिखाया बना करके कि कोई जान न पाए क्या लिखाया संतोस मिसरा जी आपपे बताओ पहले चित्र में कामन आधार क्या है जल्दी बताओ जल्दी बताओ कोई है दोनों में बताना है कि किसमें ऐसी जिती है और जिसमें है उनका बेस और समांतर रेखाओं के नाम लिखो ऐसा कह रहा है तो पहले में क्या हो जाएगा बच्चा जो common base है वो CD है तो क्या लिखोगे उभैनिष्ट आधार हिंदी में लिखना है हिंदी वाले लिखेंगे सिबसी बॉर्ड वाले लिखेंगे common base ठीक है उभैनिष्ट आधार कितना है CD क्या है भई CD है पंका जी आद हो आरा समझ में नितेश जी बिल्कुल बारिस हो रहा है अभी अभी हम भीक के ही आये हैं आपकी class के लिए नहीं तो class आपकी छूड़ जाती आज से बोला था फिर गड़बड हो जाता और समांतर रिखाएं क्या क्या है भैया हो समांतर चतुर्भू जो बन रह क्या होता है अध्याय आठ में पढ़ाया गया था जो चैप्टर आठ पढ़ें उनको पता होगा समांतर और लंबवत क्या होता जानते हो जैसे रेल की पटरी है ना बच्चा बगल बगल ऐसे जाती ना बाबू ऐसे ऐसे वह कभी एक दूसरे को काड़ती नहीं है मतलब एक क्या होती है समांतर होती है क्या होती है यह समांतर होती है और लंबवत का मतलब क्या है लंबवत का मतलब है बच्चा जैसे यह है और यह मतलब एक दूसरे को ऊपर चड़के कटती हुई निकल जाए जैसे यह देखो एक लाइन ऐसी है तो यह क्या है दोनों रेखा है गए नग चलो है तो इसमें जो समाहनतर रेखाएं है उनको भी लिखलो लिखो लिखोãyुसंक्ला ते रेखाएं ऐ पहले वाले में है इसमें छे स्छे पार्ट है कुश्चन पहला में ठीक है तो इसमें लिखो लिखोתי समानता रेखाएं ए इसमें कोई बताएगा रे इसमें दिमाख लगाना है यह वह ही नहीं कंडीशन फलू नहीं कर रहा हो उसके आधार तो दोनों समान है लेकिन उसमें जो समानता रेखाएं है उन दोनों बीक यह सित्र नहीं बन रहा बीस वालां इसलिए वह गलत है वह है नहीं छिक है ओधे इवे नहीं शाही है अब तीसरा फिकर हम बनाते हैं GET आपके बोर्ड में बना सकते जगा है ना चलो ठीक है तो बच्चा तीसरा कुछ अजीब टाइब का बना है आप लोग अगर देख पा रहे हो बुक ले लो भाईया कक्छानों की बुक लेके बैठो तब मज़ा आएगा यहां दिख रहा है ना अगर बुक नहीं लिए रहोगे तो मज़ा ना आएगा याद रखना कच्छानों की किताब लेके बैठो यह आईसे है हां उसके बाद का है यह ऐसे भाईया बहुता गड़बर टाइब का है यह इसे है थोड़ा सा जुका हुआ अंदर को कि यह है और यह यूं आया है और यूं गया है कि यहीं पंदलब कौना पर ही मिला है इनके नाम है पी क्यूं और आर यस ठीक है इसका जो जहां पर दोनों आके मिल रहा है वो टी है अब आप लोग यह बताओ ती सरे वाले में देख करके यह थार्ड नंबर फिगर है कि क्या इसमें आपको दो चित्र दिख रहा है पहले यह बताओ दो फिगर दिख रहा है कि नहीं हाँ या नहीं नितेश कुमार बताओ एटू क्लासेज बोलो कमेंट नहीं करोगे अगर तुम लोग कोशिस नहीं करोगे तो मैं पढ़ाओंगा यह नहीं जान लो तेकना आएसे मैं गदों को पढ़ाता नहीं को सिस करो नहीं तो बोलो न नहीं पताव नो लिपके कमेंट लेकिन कमेंट हर कोई करेगा और जो चात्र सुरू से नहीं देखे हैं वह इस वीडियो में बाद में कमेंट करेंगे अनको लिंक मिल जाएगा उनको लिंक मिल जाएगा कि इसके पहले क्या था कैसे क्या सब मिल जाएगा कोई दिक्कत नहीं है आप हमारा गुरूप भी जॉइन कर सकते हो टेली द्राम का या वाटसप का उसमें सारी इंफॉर्मेशन मिलती है आयूस एफ एफ बच्चा तुम तो भूद बनके आये हो का है कौनो मारा बारा लतिया लतिया के का आज हां ऐसे बूद बनके का है आये हो देखो इसमें दो फिगर है एक तो आपका चतुर्भूज है पी क्यू आरियस और एक इसमें तिर्भूज भी है कौन ये टी क्यू आर है न दो, तो कुश्चन में क्या कह रहा है, एक बार फिर से पढ़ ले, प्रस्न कह रहा था, कक्छा नो की NCRT गडित प्रफना वली 9.1, सवाल नमबर एक, प्रफना नमबर एक, निमनलिखित आकरतियों में से कौन सी आकरतियां एक ही आधार और एक ही समानतर रेखाओं के ब लिखिये, और दोनों समानतर रेखाओं लिखिये, तो देखो, ये भी यस होगा, इसका आंसर भी यस होगा, इसका यस क्यों होगा, क्योंकि बच्चा इसमें भी दो समानतर रेखाओं कौन कौन सी हैं, ये PQ हैं और RS हैं, और इनका दोनों का कामन आधार जो है, वो QR है, क् यह तिर्भूज जो बना है TQR वो भी QR बेस पर ही बना है और जो यह चत्रभूज बना आपका PQ RAS यह भी क्या है आधार इसी पर बना है ठीक है तो आप यहाँ पर क्या लिखोगे यहां पर लिखो और क्या लिखोगे लिखो यह सुगया लिको कान आधार कामन बेस या फिर हिंदी में जैसे बुक में कहा है वैसे लिकलो हिंदी में ब्दैंक लिखा है कि अ कामा नाधार बराबर कितना बच्क्चा क्यू आर हैं और समांतर रेखाएं कौन-कौन सी हैं लिख लो नीचे समांतर रेखाएं बराबर पी-क्यू-कामा-ार्यस समझ में आया ना नीचे देखो थोड़ा सा कम दिख रहा है न यह जो कट गया है मैं दिखा दे रहा हूँ उसको टंसर मतलों, चलो लो देखो ये PQRF लिखा है, समझ गए न, क्या लिखा है, PQRS सपना कुमारी रात 9 बजे भी भी होगी, ठीक है, रात 9 बजे भी होगी, साम 7 बजे भी हो रहे है, कोई दिक्कत नहीं है रात 9 बजह भी होगी रात 9 बजह बेसिक वाली होगी चलो फिर समझ गए सभी बोलो यास जल्दी बोलो यास समझ गए तुरंद बोलो यास और चैनल को सब्सक्राइब अभी कर लो बिल्कुल फ्री निटो बाद में कहोंगे मुझे चैनल का नाम ही नहीं पता है यहां पर लिख दे रहें यह नाम है इसको यूटूब पर बोलोगे गूगल पर यूटूब पर कहीं भी तो मिल जाएगा PBR Study कुछ बच्चे PBR Studio बोलते हैं तो इस्टूडियो बोलने पर भी मिल जाता है क्योंकि चैनल इतना बड़ा हो गया है तुम गलत सही कुछ भी बोलोगे वो मिल जाएगा अधिया का अमडी मस्त कुइन सेख राहूल सत्यना रायन बहुत अच्छे बेरी गुड देखो जो बच्चे कमेंट करते ना बहुत दिल के करीब होते हैं अच्छा लगता है और जो गदाह टाइब कि रहते हैं कुछ बोलव यह नहीं करते ना उनको मन करते ना उठा उठा कला से बाहर फैंग दें बस फेक नहीं पाते हैं यही मजबूरी है चलो देखो अगला चित्र नंबर चार अच्छा एक बार इमानदारी से बताओ इसमें कौन-कौन किताब लिया है और कौन-कौन नहीं लिया है कौन-कौन किताब लेके बैठा है कौन-कौन नहीं लिया है य NCRT से पढ़ लोगे तो कोई भी बोर्ड है चाहे बिहार बोर्ड है यूपी बोर्ड है जहारखंड बोर्ड है अर्याना बोर्ड है कोई भी बोर्ड से हो कहीं से भी हो सब का हो जाएगा कमपलीट लेकिन आपको में एंसी आंटी पढ़ना है एंसी आइटी जो आपकी सीबसी वाली होती एक प्रकार से भई समझ गए न हिंदी स्टेटर लिये हो आ रहा है ठीक है कुलदीब पिटाई कर दें अमित कुमार भाई इसमें जूट भी बोल रहे हैं कुछ ऐसे गदें लिए हो तो चौथा नंबर कुष्टन देखो कि चौथा नंबर का चलो फिकर बनाओ अभी जो तुमारी वाली उससे बात कर रही ना अभी हम पीटेंगे भी समझ रहे हो ना गडबड हो जाएगा फिर चलो इसको फिकर बनाओ इतना अच्छा है कि बता भी दे रहा देखो यह कख्छा नौ में पढ़ते हैं कितने समझदार है ऐसे बनाया चित्र चौथा नंबर की नहीं थोड़ा छोटा है न यार बड़ा गंदा हो गया आर नाक में साही लग गई बड़ा बद्बू करता ही यह स्याही लेखने बड़ी खतरनाक है भाई साथ थोड़ा तरुक जाया तो पता है पता क्या है कि अब तो लगी गई चलो ठीक है यह तोड़ा सा चोटा बना था न मजा आया कि नहीं आया थोड़ा थोड़ा देख रहे हैं यह सब कख्छा नहुं में है ठीक है बैटे ले लो मौज ले लो टाइम है अभी जो पूछ रहे हैं सपना कहां से हो पूजा कैसी हो ना बेटा अभी जब जिन्दगी की दोड़ में आओगे तब तुम्हें पता चलेगा सपना भी छुट जाएगी पूजा भी चुट जाएगी और बचोगे तुम अकेले कि अभी तो तुम छोटे हो कि चलो देखो इधर साइड में क्विश्चन ऐसे ही कुछ है कि किताब लेकर बैठे हो तो फिर दिक्कत ही क्या है एड़ी आए ऐसे ही बनाया न यह बताओ कि इनका दोनों का आद आर इसमें दो जो फिगर बन रहे हैं कि उनका failsleness ही है या अलग-अलग है बताओ कि कि इन दोनों का बेस एक ही है या अलग-अलग है वी क्यू आर, बोलो जल्दी बोलो, इसमें एक आपको समांतर चतुर्भुज दिख रहा है, एक तिर्भुज दिख रहा है, दोनों का आधार समान है की नहीं, संतोस मिसरा जी बताइए, रवी संकर, सोनम देवी, जिनके पास किताब नहीं, किताब ले लो, जिनके पास जुलाई से सभी किताब लेके आएंगे, आपके पास 4-5 दिन का टाइम है किताब लेके आएंगे, एक जुलाई से नहीं सब को बलक कर देंगे, जिनके पास बुक नहीं रहेगी, और तुम यह मत जानो कि हम बुक नहीं लिए, क्योंकि हम पूचेंगे, बुक होगी तभी देख पाओगे, तभी तो बता पाओगे, भुकी नहीं रहेगी तो बताओगे क्या, चलो समझो, इन दोनों का बेस तो एक ही है बच्चा, लेकिन इसमें कुछ खासियत है, कुछ डिफरेंट है, वो क्या है, इनका बेस BC है दोनों का, अगर हम तिर्भुझ P, Q, R की बात कर तो ये P, Q, BC के बराबर थोड़ी है, बोलो बराबर है क्या, ये बराबर होनी चाहिए था, ठीक है, ये इक्वल होना था, इक्वल नहीं है, ये इक्वल नहीं है, इसलिए जो बुक में आपके कह रहा था, उसके अकार्डिंग इसमें नो लिखोगे, क्या लिखोगे, इसम थोटी बड़ी है ना अधार है कि तयारी कर रहा हूं बुक नहीं लिया मैं बहुत अच्छी बात है प्रेम तिवारी प्रेम जी नाम तो बहुत सुंदर है आपका और एक जुलाई से चलेगी 1.1 ठीक है एक जुलाई से चलो तो 9 हो गया क्यों क्योंकि भाई BC की लंबाई अगर 6 cm होगी तो पीकी उसमें 3 है तो यह समान नहीं है क्योंकि कुश्चन क्या कह रहा है एक बार हम फिर से पढ़ लेते हैं गडित में सवाल बार बार पढ़ना चाहिए बार बार पढ़ोगे ना तो आधा वैसे ही याद हो जाएगा प्रियंका यादो यह आज से ही सुरू हुआ है प्रियंका यादो जितने भी कच्छा नौ के बच्चे हैं वो समझ जाए कच्छा नौ की गडित आज 25 जून से सुरू हो चुकी है साम को साथ बजे लाइब क्योंकि एक क्लास चली थी लाइब अक्टूबर में क सुछ चलने से क्योंकि उतने किरीकौशिच आरी और रही ना हंत इतने कि उतने और किसी कलास की नहीं आ रही लेकिन यह बिज्चे तभी जुड़ेंगे तभी क्लास चलेगी जब आप लोग क्लास को कूण करो एक जुलाई से बच्चें सो के उपर होने चाहिए 100 200-400 अभी चलेगा इसलिए सब को सूचित कर दो पांच दिन का टाइम है पांच दिन का टाइम है सब को बता जो कि फिर कलास चल रही है साम को 7 बजे ठीक है चलो समझो क्या कर रहे थे कहां पहुंचे थे हम कुश्चन नमबर पहला का चार नमबर पार्ट हो गया कुश्चन फिर से पढ़ने पहला क्या था कर रहा कि निम्नलिखित आकरतियों में से कौन सी आकरतियां एक ही आधार और एक ही समानतर रेखाओं के बीच इस्थित है ऐसे इस्थिती में उभैनिष्ट आधार और दोनों समानतर रेखाओं के नाम लिखिए तो बच्चा इसमें अगर देखो तुम तो ये यस है यह एक ही आधार पर बन रही है दोनों जो दोनों फिकर इसमें बने है और बनें दोनों, एक ही समांतर में रेखाओं के बीचने भी बने है लेकिन इसमें ऐसा नहीं है इसमें जो आधार है PQ वो तिर्भूजवाला छोटा है चतुर्भूजवाला बड़ा है इसलिए नो है ठीक है समझ गए ना चिंतामन देसल जी आरा समझ में अब इसे एक माफिया बच्चा पढ़ लो पढ़ लो बेटा पढ़ लो पढ़ लो अगर आप कोई राइटर की लेते हो जैसे मनुहर्य परकासन हो गया नगीन परकासन लच्छमी पता नहीं कौन कौन सी बहुत सारी बुकें आती हैं तो उसमें आप कोईस्चन देखो के ता आगे पीछे होगा ठीक है जबकि अध्याय वही होंगे देखो एक बात हैं पर आपको क्या करना आपको चीजे समझना तो आपको नियम सीखना है किताब लेकर के अपने सवाल नहीं मिलाने नहीं तो परेसान रहोगे टेन्सन में रहोगे समझ रहे हो ना अगर कहो नहीं मेरे में 1.1 में तो यह ऐसे नहीं बना है उसमें तो यहां पर AB की जगा PQ लिखा है अरे गधों फिगर तो ऐसे ही बना होगा ना बले इस पर कुछ और लिखा है मतलब समझो बस यहां से आपको सिर्फ नियम सीखना है समझ रहे हो ना ध्यान स समझ लो जैसे ऐसे है जैसे मालो हम आपको जोड़ने का नियम बताएं जो कि NCRT में ऐसे हैं हमने कहा बच्चा 6-39 होता है ठीक है NCRT किताब में 6-39 होता है बिहार बोर्ड वाले में दिया है कि भाया 3 में 5 जोड़ेंगे तो 8 होगा अब तुम कहोगे ससुरा यह तो अमरे म बोर्ड में मालो इसकी जगा पर कुछ और एड्वांस में 9-3 दे दिया तो 9-3 कितना हो गया बारा लेकिन मतलब समझो NCRT में जो जोड़ने का नियम बताया गया वही यूपी बोर्ड में भी होगा बिहार बोर्ड में सब में वही होगा गरिमा यादो आरा कमेंट आपका ठीक है सीतल प्रेमतिवारी कि समझ गए न तो इस लिए नहीं यह बच्चों की बहुत सिकायत होती है कि सारा बिहार बोर्ड नहीं पढ़ाते हो आप यूपी बोर्ड नहीं पढ़ाते हो एंपी जारखन बोर्ड भाया जितने सारे राज है उतने सारे बोर्ड हैं तो हम कित पाच्वावाला ले लो पाच्वावाला बढ़ा जीव ट्राइब का बना है अच्छा वैसे आप कर लोगे नहीं यह सब आप लोग कर लोगे की करवाएं यह भी रेनु भरत द्वाच देखो अब पाच्वा नंबर फिगर कुष्चन पहला का पाच्वा पार्ट कुष्चन पहला का पाच्वा पार्ट बाई रुक जा रुक जा भागना यह ऐसे है ऐसे है और यह क्या है मलूम है यह थोड़ा ऐसे है अंदर को दब रहें और ऐसे आ करके ऐसे है देखो समझो जिनके पास किताब है वो तो समझ गए उनका तो काम हो गया जिनके पास किताब नहीं है वो अपना चाटा गटास देख रहे हैं मतलब समझ रहे हूं यह टी है और यह क्यों है ठीक है ना बच्चा चलो अब यह बताओ क्या बता होगी इसमें कोई दो तीन चीतर दिख रहा है क्या क्या दिख रहा बता हों जल्दी बताओ दिख रहा है कि नहीं देखो बच्चा इसमें भी आपका क्या होगा यस होगा कि नो बताओ समान आधार है कि दोनों चित्र जो है समान मतलब समानतर रेखाओं के बीच बने हैं एक ही आधार पर बने हैं कि नहीं बने है ना लेको यस अठार एड़ी आधार बडाबर आधार क्या है एड हैं और दोनों जो समानतर रेखाएं हैं आपकी कान से इयुँ ऐ अबी और cd है ना समानतर ABCD क्या है समानतर रेखा हैं लिख लो समझ में आया ना सबको समझ में आया बिलकुल बहुत अच्छे गरिमा यादो बहुत अच्छे ठीक है देखिए जो बच्चे समझ रहे हैं अच्छे से समझ रहे हैं उनको तो समझ में आ रहा है जो इसी में लगे हैं है पुझा कहां से ह तुम सपना तुम कैसी हो उनको पढ़ना है नहीं तो भाई ऐसे लोगों को तो हम बला कर देते हैं बस कुछ बार देखते हैं कि हाँ यह कितने हद तक जा सकते हैं देखो एक स्टेटस वीडियो नाम से कमेंटार आना लायक प्रियंका कैसी हो मतलब यह पैदा इसलिए हुए ह इनको न पढ़ना है न पढ़ने देना है भाईया निबेदन है बाबू अगर कख्छा नौ में हो तो पढ़ लो अभी टाइम है ठीक है तो आपका 9.1 खतम हो गया एक्सरसाइज 9.1 खतम हो गया देखो यहां पे समझो यहां पे हम चित्र बना देंगे आप सभी अच्छा यह बताओ कौन-कौन किताब लिया NCRT वाली बोलो यास नCERT वाली किताब लिये हो तो बोलो यास दिख रहा है यहां तक ओके बुक लिये हो ना भहिया NCRT वाली की नहीं देखो किसी स्टेट की NCRT की बात हम नहीं कर रहे हैं आपकी जो मुख NCRT की बुक है वो आपके पास होनी चाहिए ऐसे बना है ना चित्र आपकी बुक में थोड़ा सा छोटा बड़ा हो सकता है लेकिन है ऐसे ही ये लो बन गया की नहीं हंसराज ठीक है ठीक है ठीक है ठीक ठीक है ओके गुड चलो तो इनके नाम रख दो A, B और C, D ठीक है तो बच्चे इनके नाम क्या है A, B, C और D आपको पता है ये क्या है ये एक समांतर चतुरभूज है क्या है ये समांतर चतुरभूज है और जहां पर ये रेखा कि मिलती है इसका नाम E है इसका नाम क्या है F है इतना ठीक है सबको clear है जस्बिंदर सिंह, चन्दा देवी, रजक, चांदनी कुमारी भाई ये सब अलग अलग है तो इतना ठीक है मैंने क्या किया अभी कुछ नहीं किया सिर्फ और सिर्फ किताब से चित्र बनाया है बस यहां बोर्ड पर आप लोग भी बना लो कापी और पैन लेके बैठना किताब के साथ में अगर पढ़ना है सही सही क्लास में बैठने देंगे हम फालतू यहां पर वैसे मजाक करने नहीं आना है पढ़ना इमानदारी से ठीक है कोईश्चन आसान भी नहीं है इतने नाइन चेप्टर चल दा है एक जुलाई से पहला अध्या चलेगा जितने भी नए बच्चे जुड़े हैं सुन ले एक जुलाई से साम साथ बज़े से पहला अध्या चलेगा तो ये मैंने चित्र बना लिया आप चलो question पढ़ो क्या कहता है जो भी NCRT की book लिए है वो question पढ़ें कहरा कि आकृती 9.15 में 9.15 में का मतलब ये है कि किताब में बहुत सारे चित्र बने होते हैं तो उनकी numbering की होती है ठीक है तो इस लिए इसको 9.15 चित्र number कहा गया है इसमें कहरा है ABCD एक समांतर चतुरबूझ है समांतर चतुरबूझ का मतलब होता भाई मैं पैरलोगराम ठीक है क्या होता है पैर लोगराम यही होता है na पैरलोगराम यह क्या एक पैरलोगराम है इसमें कहरा Kwne, AE perpendicular dc यह आपके चित्र में कहे रहा है AE जो है वो perpendicular है किस पर DC पर AE मतलब यह बुजा AE लंबवत है किस पर DC पर भाई है ही simple सी बात है AE ऐसे आई है DC ऐसे में थी तो यह ऐसे मिल रही ना इस पर perpendicular हो रही ना ठीक है आगे कहे रहा कि CF perpendicular है यानि कि लंबवत है AD पर CF किस पर लंबवत है AD पर अब मुझे बताओ CF कहाँ है CF कहाँ है कहीं दिख रही तुमें CF क्या है perpendicular है लंबवत है किस पर है AD पर है तो बच्चा CF Simple सी बात है दिख रही है AD पर CF भी क्या है AD पर perpendicular है AD ये वाली line मतलब ये ऐसे है AD तो CF ऐसे आके मिली नहीं है भाई साहब ऐसे आई ना इधर साइड से वो देखो ये CF AD इसका मतलब ये क्या है? इस पर लंबवत है ये इतना आपकी किताब में दिया गया है ठीक है? इतना किताब में आपकी दिया गया है आगे देखो आगे क्या कहता है फालतू बच्चों को भाई बलाग करते जाओ जितने भी फालतू कमेंट करें इन्हें बलाग करते जाओ आप लोग देख रहे हो ना क्या करने बैठे हो बलाग करो फटा फट चलो आगे कहता कि यदि 16 см है अब बी कितना cm है अब करते हो हंस राज आप बी बताए A B कितना है भया यह है A और B यह 16 cm है आपकी किताब में कह रहा है जिससे कह रहा है वैसे कर लो बड़े प्यार से समझ में आ जायेगा AE 8 cm है भाई सहाब AE यह जो line आई है यह कितना है 8 है इसको लिख लो कितना 8 लिख लो यह कितना है 8 cm ठीक है मैंने लिख लिया red color से कह रहा कि CF 10 cm है CF CF यह कितना है 10 cm है अभी देखते जाओ क्या क्या दिया है तो कह रहा कि फिर a d बताईए a d बताईए a d बताईए a और d मतलब हमें इधर वाली line निकालना है बाई साहब यह बहुत simple size में देखो दो चीज है दो क्या है इसमें दो तिर्भुज बने है आपको दिख रहे न एक समांतर चतुर्भुज के अंदर दो तिर्भुज बने है बने है न तो ध्यान से देखो हमें इसमें दो तरह का छेत्रफल भी निकालना चाहिए मतलब दो परकार से हम इस समांतर चतुर्भुज का तिर्भज निकाल सकते हैं आप लोगों को मैंने सायद वो नहीं बताया था क्या इंट्रोडक्शन समांतर चतुर्भुज का छेत्रफल क्या होता है जानते हो फार्मूला चाहिए तो लिख लो फिर जब एक तरब से पढ़ाएंग देखो यहां पर पहले समझो अगर हम इसको इसके साथ में लेकर के चलें जब A D A D नहीं मतलब C D इसको आधार मानें समझ रहे हो जब हम C और D को आधार मानें तो इस पे लंबहुत कौन है एई है ना एई है ना तो लिखो समांतर चतुर्भुज A B C D का छेत्रफल लिखो समांतर चतुर्भुज A B C D का छेत्रफल अब मैं पूरा लिखूंगा नहीं समांतर चतुर्भुज A B C D का छेत्रफल बराबर क्या हो जाएगा जानते हो जब हम C D को आधार मानेंगे तो बहिया हो समांतर चतुर्भुज का छेत्रफल का सूत्र होता है आधार गुणे परपेंडिकूलर हाइट होता है मतलब लंब बहुत उचाई होती है तो आधार C D है और इस पर जो लंब बहुत उचाई है A E है तो लिखो C D इन्टू A E बोलो इतना ठीक है ना इसमें किसी को कोई समस्या मस्ती चैनल आ रहा समझ में बच्चा हां सोनिया रहा है सबको आ रहा है ना इतना समझ में आया C D इन्टू A E क्योंकि समांतर चतुरभूज का जो शेतरपल होता है यानि एरिया आप पर्पेंडिकुलर ओ स्वरी एरिया आप पैलोग्राम जो होता है वो बेस इन्टू पर्पेंडिकुलर हाइट होता है वो मैंने कर लिया लेकिन इसमें एक चीज़ और है वो क्या है अगर हम A D को बेस मानें A D को बेस मानें तब हमारी पर्पेंडिकुलर हाइट C F है बोलो है न तो हम दोनों कंडिसन यहां पर रखेंगे तब ही हमें A D का मान आएगा क्योंकि A D तो इधर फाइट दिया है अगर हम C D को बेस मान के ऐसे रख दें तब तो इसमें A D सामिल ही का चिद्रफल का सूत्र क्या बनेगा ध्यान दो दोनों बराबर कर देंगे एडी इंटू ये सी अफ एडी इंटू क्या हो जाएगा सी अफ समझ में आया हां देखो समझ में तब आएगा बच्चा जब बिलकुल दिल लगा के इमांदारी से समझोगे क्योंकि ये बहुत अच्छा समझने वाला चैप्टर नहीं है पत समझ में आई ना ये आफान नहीं है बहुत जादा एडव कोई बताएगा सीडी कितना होगा कोई बताएगा सीडी कितना होगा देखो मैंने आठोमे चैप्टर में भी पढ़ाया था ऐसी बात नहीं इससे संबंदी था अगर तुमने ध्यान से पढ़ा होता न तो सब हो जाता समांतर चैप्टर में भी पढ़ाया था पढ़ोगे न समांतर चतुर्भुज की सम्मुक बुजाएं बराबर होती है होती है कि नहीं अरे गधों जब अगर कोई चतुर्भुज ऐसे समांतर होता है मालो एक आयत ही ले लो तो इसकी सम्मुक बुजाएं बराबर होती है कि नहीं होती है ना होती है ना तो समझ गए ना यह क्या आमने सामने की अरे इडियट जब यह 16 होगी तो यह भी क्या होगी कि नहीं होगी ना देखो आप तुम लोग ऐसे नहीं समझने वाले गुस्सा लगाओगे तो कुछ नो कुछ तो हो गई समझ गये ना यानि यह भी क्या होगी 16 cm होगी क्योंकि सम्मुख भूजा है सबको बा रख दो ला करके फटाफट सीडी 16 cm कितना दिया है कोई बताएगा एई अरे यह पूछ रहा हूं एई एई कितना दिया है सौरव कुमार चांदनी स्याम जी दूबे मनी संसू अरे फिर नहीं बोल रहा कौनो कितना दिया है एई देखो हम लिक दें चाप दें और तुम जल यह एई दिया है न 8 cm है तुमकरी किताब में दिया है को इस्टन पढ़लो कितब में दिया ने कितना दिया है 8 cm है बहुत अच्छे सबसे पहले अंसू ने बताया थीक है अंसू जी बहुत अच्छे चलो यह कितना दिया है भच्छा 8 cm दिया बाबू ठीक है कि a d a d तो हमें पता रही नी क्योंकि यह निकालना था into cf कितना दिया है कोई बताएं किसी एफ कितना दिया है किताब में देख लो आख फिला के सी एफ दिया है कहीं हो जो किसी एफ दिया है न किसी मतलब वही हुआ दस सेंटिमेटर दिया गदों तो यहां से निकाल लो सोला इंटू आठ बटा दस बराबर एडी अब हल करना तो तुम जानते ही हो इतना तो गदा हो नहीं दूई से काट दो दूई यठे सोला दूई पंचे दस यह नीचे दिख रहा है यह आठ ठाई हो जाएगा चौशट बटा पांच बराबर एडी इसको हल करके कोनों उत्तर बता पाएगा हिंदी स्टेटस बीडियो बिसाल सिंग बच्चा यह बताओ तुम्हारा नाम राज बिसाल सिंग ऐसा क्यों है हाँ दो नाम मिला के क्यों बनवाए हो एक नाम से नहीं काम चल रहा था राज सिंग या बिसाल सिंग राज बिसाल दूबे सिंग सब मिला जानते हो तुम यहां से इसको AD हल कर लो तो AD बराबर आएगा 12 दसम लोग something आएगा कि अरे 48 हो जायेगा 12 दसम लोग कितना आएगा पांच या अठ तक आएगा 12.8 cm आएगा कि अब कुछ लोग कहेंगे यह भी नहीं समझ में आ कैसे आया हां नहीं समझ में आया कैसे आया हां यह भी नहीं आया अरे भाई सहाब यह इसी को तो मैंने किया था यह देख लो इतने बड़े गदहे हो तुम लोग मुझे नहीं पता था यह 64 में 5 से बाग करो 5 एक कम 5 घटाओ एक आया उपर से 4 उतार लिया सारी साइब आया इसकी 12.8 बहुत अच्छे अंसु मिस्रा बहुत अच्छे बेरी गुड अंसु जी का कमेंट सबसे पहले आ रहा से आम जी भी दूसरे नंबर पे लगे हैं ठीक है ठीक है ठीक है तो यह घटा लिया तो अब कितना जाएगा पांच दूना दस गटालो बच्चा चार आएगा उपर दसमलो बढ़ा के जीरो उतालो पांच अठे चालिस हां टोल पॉइल पॉइंट सिंटिमीटर आएगा यानि हमारा जो एडी था यह भूजा एडी यह एडी मिल गई कितना मिल गई बचवा बारा दसमलो आठ मिल अंतर चतुरुभुज को पैरलोग्राम बोलते हैं इंगलीस में हां ठीक है एबी सीडी के मध्यबिंदू है मिन्स मिड़ पॉइंट है तो दर्साइए दर्साइए मिन्स एक प्रकार से प्रूब कीजिए यह सिद्ध की एर मिन्स होता है यहां पर एरिया है यह उसका सिंब हो जाएगी तब अभी नहीं तो आपको दे दिया जाएगा उसमें यह बताया गया था कि अगर कोई इस तरह से चतुरुज है यहां पर देख पार हो अगर कोई इस तरह से चतुरुज है मतलब पैरलोग्राम है और इसके अंदर में अगर कोई तिरुज बनता है यह मेंरम का भी बेस है जिसका नाम मानलब एबी रख दिआ और जो ट्राइंगल आपका बना रहा है जिसे अप्पीवी बुल सकते हो इसका भी वेस क्या है एबी ही है अगर ऐसी हिश्थिति कहीं होती है प्यारे साथ है हो तो यह पर परमियय यहां पर सम्झों पहले वो पूरा नहीं सिद्ध हो रहा मतलब उसके कट्वाइं नहीं है समझों जैसे अगर हम यहां कहें कि area of area of या फिर तिरभुज APB का छेतरफल मतलब समझ रहो APB का जो छेतरफल है साथियों वो किसके बराबर होगा पता है Half और इसका नाम पूरा कर लो CD Half Area of Quadrational ABCD यह परमी है इसको याद रखना समझ रहो ना इसमें वो पूरा पूरा लागू नहीं हो रहा है इसमें मुझे लग रहा है यह पूरा है भी नहीं हाँ इतना ही है तो यह कुछ अलग है जो हम बताना चाहते थे वो इसमें नहीं है यह है इसको याद रखना हर जगा मोड मोड पे काम लगेगा अगर कहीं ऐसी इस्थिति बनती है कि कोई भी चतुरभूज दिया गया है पैलोग्राम दिया गया है उसके अंदर में कोई तिरभूज बन रहा है जो की बेस कॉमन है मतलब चतुरभूज और उस तिरभूज दोनों का आधार यानि बेस कॉमन होना चाहिए समझ रहो? और उपर भी वो कनेक्ट होना चाहिए तो क्या होगा? यह फर्मूला उसमें अपलाई होगा कि जो तिरभूज का छेतरफल होगा उसमें वो एक बटा दो गुडे समांतर चतुरभूज के छेतरफल के क्या होगा? बराबर होगा एक चीज़ यहां पर और ध्यान देने लाइक है दिल से समझो गई मांदारी से तब ही समझ में आएगा मैं बता दे रहा हूँ कमेंट के पीछे ना पढ़ो कि हम सब का नाम बोलें गुड मॉनिंग गुड इबनिंग करें फिर पढ़ाई नहीं होने वाली सीरियसली पढ़ोगे तब यह चैप्टर जो है सीरियस पढ़ने वाला है हवा नहीं है खेल नहीं है यह हाँ चलो देखो हाँ इसमें समझने वाला यह है कि अगर यह फिगर ऐसे बने यहां पर ना कनेक्ट हो यह तिर भूज और यहां से निकल करके यह आई से कहीं आए और यहां पर इसे बीचे मिल जाए तब फिर यह फार्मूला लागू नहीं होगा फिर इस नियम के खिलाफ हो गया पत समझ रहो ना मतलब वहां पर कनेक्ट होना जरूरी है इसके अलावा इसमें एक इस्थिती और भी हो सकती है अगर कहीं ऐसा मिलता है तो याद रखना अगर आपने एकसरसाइज 9.1 देखा है तो उसमें यह था कोईश्चन इस टाइप का कई कोईश्चन मैंने करवाए थे तो प्यारे बच्चों अगर इसमें ऐसे बने यह ऐसे बने ऐसे तब भी यह लागू नहीं होगा अब कहोगे तब काहे नहीं लागू होगा जब निच्चों कनेक्ट करता है उपरों करता है तो काहे नहीं लागू होगा भई या बाबू राजा इसलिए नहीं होगा क्योंकि इसका एरिया इतने तक है वाई तर्बूजवाला एरिया सिर्फ बीची तक है लेकिन छतृर्बूजवा का कहां तक है कि ससुरू आतक गया था समझ रहा हूं taking अगर यह कुल मिलाकर पांच है तो यह तो तीने हो रहा तो ऐसी स्थिति में ये लागू नहीं होगा समझ गए ये कांसेप्ट था जो कि आपको सबसे पहले बताया गया था मैंने थोड़ा सा रिवाइच कराया अब इसे पूरा इंड तक देखना बिल्कुल भी जाना नहीं है अगर सीखना है प्यार से पढ़ना है नाइंथ में पढ़ दिया था ना एक बार हाँ ए भी सीदी एक समांतर चदुरबूज था जिसके मद्दे बिंदू थे एफ जीएच ये दिया गया था इसमें एक रेखा मैंने इसको अपने से खीचा है आपको जो अभी अभी मैंने बताया वो चीज सिद्ध कराने के लिए जिससे की आ एरिया है साथियों वो टोटल बढ़के वाले जो चतुरभूज है एनि पैलोग्राम है उसके एरिया के एक बटा दो के बराबर होगा यह हमें दिखाना है चलो लिखो इन पैलोग्राम एवी एफ एच ए ए बी एफ एच मतलब समझो में रेड कलर में भी लिख देता हूं अब हम किसमें चलेंगे इसको इसको ले रहें ध्यान देना इन तिर्भूज वो सरी पैलोग्राम एवी एफ एच जहां जहां मैं रेड कलर में बिंदी रखा हूं इतना ही लेना है तो चलो आगे लिखो उपर लिखो भाई हिंदी वाले हिंदी में लिख लेंगे समांतर चतुरभूज एबी एफ एच में हिंदी में लिख लो समांतर चतुरभूज एबी एफ एच में इन पैलोग्राम एबी एफ एच ओके इसमें किसी को कोई दिक्कत नहीं न हिंदी वाले हिंदी में लिख ले मैंने बता इसमें क्या होगा अब ध्यान से समझो जैसे अभी महीं दर जो अजाई कर रहा था गंटा वहीं इसमें लगेगा इसमें अगर तुम ध्यान दो तो नीचे वाला गर छुपा दो तो ऊपर जो बन रहा है एच और वी एफ वह एक पैरलोगराम बन रहा है उसके अंदर एक तिर चतुर भूज का जो चेतरफल है बाबू वह एक बटा दो और चतुर भूज के जो पैरलोगराम के चेतरफल के बराबर होगा तो चलो लिखो एरिया आफ हेफ लिखो एरिया आफ ए नहीं ए नहीं ए एच एफ या फिर एच एफ लिखो मतलब वही हुआ है एक बटा दो एरिया आफ हिंदी इंगलिस दोनों मैं बोल रहा हूं एक बटा दो एरिया आफ क्या करोगे भैया पूरा वाला ए बी एफ एच ओके ए बी एफ एच यह ठीक है यह फार्मूले के अकार्डिंग सेटलमेंट हो गया यह एफ एच है ध्यान देना इधर कट नहीं रहा है यह लो ठीक है ओके भाई चुप हो जाए चलो इतना हो गया लिखो इतना साथ साथ में नोट डाउन करते रहो क्योंकि बोर्ड आठी फिटका है मिटाना भी पड़ सकता है चलो लिखो मैं हट जाता हूं हो गया अब प्यारे बच्चों यह देखो हमें जो करना है वो तो हमें दिखी रहा है यह तो मैंने जितना रेड किया था उतना क एचर सी डी है एफ एच इडि मतलब इतने में अब आप कुछ करेंगे करेंगे तो लिखो इसी प्रकार को लिख लो जो चीजे में बोल रहा हूं मैं सब कुछ लिखो नहीं कि लिखो इन कहीं से भी पढ़ लो देखो इसका नाम लिखना है चाहे तो तुम यहां सी से सुरू करो चाहे एक से चाहे अप से चाहे डी से तो हम यहीं से शुरू कर देते हैं cd देखो इन पहलो ग्राम cd hf cd hf cd hf भी जैसे इसमें a b f h हुआ था a b f h हुआ था वैसे इसमें cd hf ठीक है अब सारी कहानी इसमें लागो होगी जैसे इधर ही करें थे तुम उसमें वह ऐसे इसमें भी होगा तो इसमें राइंगल वह कहां गा भाई यह hfg लिखो area of area of hgf hgf यह फिर तुम g hf कुछ भी लिखो कुल मिलाकर यह तीनों नाम आना चाहिए बस ठीक है लिखो यह इसी तरह area of hgf equal एरिया आफ एच जी एफ एक्वल हाफ एरिया आफ पूरा चत्रभूज का नाम लिख दो cdhf ठीक है cdhf cdhf तो प्यारे बच्चों आप इनको equation number डालते चलो ठीक है हिंदी वाले ऐसे लिख लेंगे तिर्भूज एच जी एफ का चेत्रफल बराबर एक बटा दो तिर्भूज ओ सुरी एक बटा दो चत्रभूज cdhf का चेत्रफल ठीक है तो आपका यह equation number जो पूरा स्क्रीन साथ निकाल लिया करो बीच बीच में चलो इतना हो गया अब हम क्या करेंगे अब इन ही दोनों जो हमारे समीकरण आये है equation इनको जोड़ देंगे पटक के और जैसे जोड़ेंगे ना वैसे खट से उत्तरा जाएगा चिला के चलो देखो कैसे यहां लिखो non-adding आन एडिंक एकसान फस्ट प्लस इकसां सींड हिंढे समीकरण ABOUT को जोड़ने पर समीकरण 1 और समीकरण 2 को जोड़ने पर ठिक है तो पियारे बच्क और ऐलों एक चीज यहां पर देखो इसमें ऑच जिए F है इसमें HEF है हमें लाना क्या है EF जी यह चलाना है बईया हो बाबू हो पहले ही आओ सब लोग आओ जल्दी आओ क्या है HEF न देखो HEF और में का है HGF यानी कि इधर थोड़ा देखो मैं इसका अप्रेशन करने वाला हूं तुम यहां समझो ध्यान से यह समझो यह कहानी समझो इसका नाम है HEF है ठीक है ओके और यह मैंने इसका नाम लिखा HEF और निचका वाले का है HGF चल भाई आजा बेटा तुम भी आजा इसका नाम मैं इसमें लिखूंगा लेकिन मैं अगर कुछ और कर तूं तो गड़बड हो जाएगा न यह लोठीक है नेचे दिख नहीं रहा है थोड़ा सा छोटा कर देता हूं का है इतना बड़ा टंग शिदा यहीं बन रहा है पूरा पूरा ना बन रहा है ना क्या बन रहा है है कि आफ जिए चाहे तो यह बड़ा उल्टा पूल्टा हो रहा है यहांसे सुरू कर दो गुल मिला करके कहने का मतलब अगर इसको और इसको जोड़ेंगे आधा आधा तो इसके बराबर हो जाएगा खिक है मतलब कि final में हमारा वही आ गया जो हमें लाना था हम आपको यही समझाने की कोशिज कर रहे थे जो समझने वाले बच्चे हैं वो बड़े प्यार से समझ जाएंगे देखो बच्चों अगर आपको यह नहीं समझ में आरा बाब उना जो बहुत ज्यादा कमेंट किये जा रहे हैं मैं सबका कमेंट देख रहा हूं लेकिन मैं क्या करूं ना पढ़ाँ कमेंटी पढ़ूं तुम जीरो लेबल से पढ़ो बेसिक से अगर नहीं आथा तो पहले कां आफ जी एच इक्वल हाफ वही पूरा फाइनल में एवी सीडी हमें लाना क्या था एक बार कुश्चन में देखो यह यहीं तो लाना था ना एरिया आफ ठीक है हो गया यहां पे लिख लो एरिया आफ या फिर ऐसे लिख लो चतुरभूज एफ जी अच का छेत्रफल हो गया फाइनल नीचे लिख दोगे एंस अप्रूबड क्या लिखूगे एंस एक प्रूबड क्योंकि जिद्ध करना था और हिंदी में लिख देंगे इतिसिद्धम अधाहसिद्ध हुआ कुछ भी लिख दो यह हमें लाना था चलो कुश्चन क्या कहता है आपके सामने है आकृति 9.16 में इसका मतलब यह है कि आकृति में यानी चित्र में और वो चित्र कहां है अभी आपको दिखनी रहोगा तो मैं वो फिगर भी आपके सामने अर्मिया दिखा देता हूँ देखो अभ आपका फिगर भी आपके सामने स्क्रीन पर दिख रहा है कहरा कि इस चित्र में क्या-क्या है आगे सुनो समांतर चतुर्भुज A, B, C, D के अभ्यांतर में इस्थित कोई बिन्दु है कोई बिन्दु क्या है कोई बिन्दु है कह क्या दर्साना है area a p b plus area p c d equal half area a b c d यह आपको क्या करना दर्साना है दिखाना है सिद्ध करना है तो बच्चों अगर आपने पिछली कलास देखा होगा जिसमें इंट्रोडक्शन अगरा करवाया गया था तो उसमें आपको एक बहुत बड़ा टॉपिक समझ में आया था कि जब कोई भी दो समानतर रेखाए हो और उनसे कोई एक चत्रभूज बन रहा हो साथ में बीच में उनसे कोई एक तिर्भूज भी बन रहा हो तो वहां पर क्या कंडिशन होती आप अपड़े हो न तो चलो फिर इसका आगी चलते ह जोने है इसले अभी िसले राइसी कंडिशन है LIVE है तो वह क्रने के लिए हम क्या करें इसमें एक लाइन खीच देंग एक रचना करेंड़ेंगे यह सिदह सिदह क्लिए आप समझ रहों यह क्या है आपका यह परकार से रचना है तो अभ इसके जो सलूसंद्थ होंगे यहां आप हेडिंग डालो रचना लिखो ड्रा आलाइन इसका कुछ नाम भी दे दू तबी तो लिखोगे कि कौन सा लाइन ड्रा की हो ना ड्रा आलाइन एक्स वाई फ्रो पी एन पैलोग्राम अलो प्रैलो पैलोगराम नवे तो पीन पैलिट इंड पैरलल पाइल एड़ मंद समें इसको कैसे बोलेंगे एक रेखा एक्स वाई एक रेखा एक्स वाई बी और वज सीदी के समानतर्व खीचा एक रेखा x y a b और c d के समानतर खीचा इसको आप लोग लिख लेना मुझे लिखना जरूरी नहीं है ठीक है construction में लिख लो draw line x y throw p and parallel to a b and c d यह हो गया अब अगर हमने इसको खीचा तो यहाँ पर नीचे लिखो आता है आप सबको पता है अगर मैंने एक line ऐसे खीच दिया तो भाया x y a b के समानतर है x y c d के भी समानतर है तो बच्चा a x समानतर होगा भी वाई के बोलो कि a x यह बी वाई के समानतर होगा की नहीं पैरलल होगा की नहीं भाया हो जैसे तुम आयत बनाते हो बाबू अगर एक अजया खीच रचैंगल बनाते हो तो तुमारी यह दोने लाइन होती हीच की नहीं यह थोना समानतर होती न और यह beiden तो समानतर होतीज के उतीए ना तो वैसे कंडिशन तो बन रही है तो इसको लिखे लो यह क्या है समानतर है तो आगे लिखो कि आता है AX Parallel BY AX Parallel कचिन रही wiping AND जैसे इधर AX BY के समानतर है वैसे इधर CY या फिर YC यह XD के समानतर है ठिख्या है? अगे लिखो AAB Parallel XY पहले हम gegenüber EC मिलेंगे इतने मतलब से तुर्भू़ ज मिलेंगे उपरवाले में बश लिखो इतना ठीक है इसमें किसी को कोई डाउट नहीं न चलो फटा-फट इसको लिखो जल्दी से यार सामने से मैं हटता हूं तो इतना हो गया एक पॉइंट करते चलो क्योंकि इसमें मिटाना भी पड़ेगा अब आप यह कह रहा होंगे कि भाईया यह जो लिखाय हो कैसे लिखाय हो यह कैसे तो कोई सब्सक्राइब दो वाई कांश्ट्रक्शन भाई कांश्ट्रक्शन हिंदी वाले लिखते हैं रचना से ठीक है बाई कांश्ट्रक्शन यह रचना से चलो हो गया अब देखो आगे क्या होगा हम सबको पता है कि a b x y एक क्या है समानतर चतुर्भूज बन रहा है एक पैलो ग्राम बन दा है न तो लिखो इसलिए निचे लिखो इसलिए a b x y is a पैलो ग्राम ओके a b x y is a पैलो ग्राम समझ मैं है चलो आगे समझो अब आगे क्या करना है अगर यह एक पैलो ग्राम है a b x y तो क्या होगा बच्चा तिर्भूज a p b और तिर्भूज समझो जैसे मैंने बताया था ना कि जब कोई मैं हर बार बताता हूं यह चीज फिर से एक बार समझ लो अगर इस तरह कोई आपका एक समांतर चतुर्भूज बना है और बच्चा उसके बीच में ऐसे कोई तिर्भूज बनता है जो कि इस आधार के इस कौने से लेकर इस कौने फे उठता है मतलब समझना अगर यह कंडिशन होती है तो जो तिर्भूज का छेतरफल होता है वो पूरे संपूर्ड पैलो ग्राम के छेतरफल के एक बटा दो के बराबर होता है न समझ गया यह आप सीखे हो तो आगे बढ़ते हैं मिटाने माला कहां गया यह यह लफडा है कहां कहां कि निकला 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 तेरी जरूरत है चलो देखो समझो आगे अब समझो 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 अब अगर यह पैलो ग्राम है तो लिखो अगे लिखो क्या लिखोगे इसलिए a pb and a b x y are on the same base and between same parallel line a b and x y लिखो लिखते टाइम इसको तोड़ा था आपको कि इतना ठीक है ओके क्लियर देखो यह चीज अगर मैं आपको ऐसे लिखूं डारेक्टली मैं थोड़ा सा मतलब टाइम ना आपका बचाओं तो बहुत टाइम लग जाएगा ठीक है तो यह चीज आपको लिखना था आप इसे लिख सकते हो हिंदी मीडियम वाले कैसे लिखेंगे बैं उनको बता देता हूं अलग से जो हिंदी लेंगोज वाले हैं वो समझ लें देखो इसका मतलब क्या है यहां पी लिखा है इसलिए इसका यह मतलब है कि अगर abxy एक परलोग्राम है abxy को हम थोड़ा साटकट में आपको दिखाने के लिए इसका एक नमूना इधर साइड में बनाके दिखा देता हूं तो देखो बच्चा यह कुछ हैसे बंगा ना बाबू इसका नाम है x इसका नाम है y इसका नाम है ab और इ बोलो है कि नहीं मैं यही चीज इसमें से निकाल लिया काटके xy के उपर का पूरा समझ रहे हो ना तो ऐसे दिखेगा ना तो भाया हो अगर यह इस तरह से बंता है तो इसका मतलब क्या है इसका मतलब भाया सिंपल सा है कि a p देखो यहां पर लिखा था ना इसको लिख लो इसका मतलब यह है कि a p b and यह पूरा a b x y आरां same base and between same parallel line same base पर हैं दोनों कौन यह तिरभूज a p b same base पर कैसे हैं दोनों का आधार a b है क्योंकि दोनों इसी पर बना है आप समझ रहे हो कि नहीं बहीं आधार तो इसका कोई भी मान सकते है उपर का नीचे का यह दिबाल तो अगर यह दोनों एक ही आधार पर बने हैं और एक समान समानतर line के बीच बने हैं समानतर line कौन सी है a b और x y इनके बीच में तिरभूज भी बना है इनकी बीच में यह चतरभूज भी बना है है ना यह चीज तो इसमें लिखा गया है हिंदी बाले लिखें इस लिए पह AB XY दोनों समानाधार और समान समानतर लाइन के बीच बने हैं तो भाया अगर यह इस्तिती होती है तो क्या बनता है जो आपका परमी मैंने आपको पढ़ाया था वो लागू हो जाएगा तो चलो उसको लागू कर लो कि जो तिर्भुज का छेतरफल होगा वो बराबर होगा ए आगे लिखो इसलिए आ एरिया एयार लिखा जाता है एरिया को साट कर में ठीक है एरिया आफ-a-p-b अरिया आफ-a-p-b क्यों भाई-a-p-b किहीं बात हो रही है बीकि कुछ और बात हो रही ठीक है यह बराबर होगा किसके यहां ट्रेंगल का भी चिंद बना लो नहीं तो लोग कहेंगे का हो रहा है लिखो एरिया आफ एपीवी इक्वल एक बटा दो एरिया आफ एरिया आफ एबी एक्स वाई समझ में आ रहा ना बच्चे देखो जो भी कमेंट करने की नहीं आ रहा है मैं देख पा रहा हूं मिश्टर सुधानसु जी कमेंट आ रहा तुमारा बच्चा प्रिया प्रियांका राज देखो जो कमेंट के पीछे पढ़े हैं परिसान मतों मैं नाम नहीं बोलने वाला हूं पढ़ाई कर लो ध्यान दो बहुत ध्यान से समझो अगर आपने पहले चैप्टर से देखा होगा तो सब समझ में आएगा नहीं देखे हो तो आने वाली एक तारीक से अभी नया चैप्टर सुरू होगा नया बैच सुरू होगा है ना आप कमेंट करके बताओ कि आपको समझ में रहा यास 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 याथ नू बोलो कि चलो तो यह आपका इक्वेसन नंबर हो गया तो जैसे जैसे हमने एक्स और बी वाई इसके वीच ऊपर का किया था उसी तरह नीचे भी सब कुछ होगा ठीक है अ फिर स्वारी इसलिए नहीं इसी परकार इसी परकार मतलब कैसे जैसे यह उपर आपका आधा परलोग्राम में किया गया था a b x y में वैसे नीचे भी आप करोगे x d और y c में चोलो लिखो इसी परकार लिखो लिखो फटा फट लिखो d c और x y इसमें क्या रिलेसन है भाई बताओ भाई dc या cd x y के क्या है पैरलल है समांतर है ना दोनों ऐसे ऐसे है ना समांतर है ना लिखो इसी परकार dc x y is a parallel क्या पैरलो ग्राम लिखो ठीक है चलो उपर लिखो इसी परकार इसी परकार c d x y is a parallel क्या है हिंदी में लिख लो इसी परकार c d x y एक समांतर चतुर्भुज है ठीक है ओके इसी परकार c d c d x y एक क्या है समांतर चतुर्भुज है तो भाई अगर इसमें तुम देख रहे हो तो इसमें भी जहांपे पी है यह देखो आके बिंदु मिल रहा है यहां नीचे से उठा बराबर न इसमें भी वही चीज लागू होगा लिखो अ एरिया आफ ट्राइंगल d p c एरिया आफ ट्राइंगल d p c या फिर आप ऐसे कह सकते हो p c d मतलब एक ही हुआ चाहे तो p c d बोलो चाहे dp c इसी बोलो मतलब यहां पर एक ही हुआ क्योंकि यहां पर कोई निश्चित नहीं है कि हमें क्या दिखाना ठीक है लेकिन उसके पहले यह कहानिया तो लिखना पड़ेगा जो इसमें लिखा था इसको लिखो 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 तिरभूज p c d चलो इसको पटापट नोट करो इसी परकार p c d and d c x y are on same base d c and between same parallel line x y and c d हिंदी मिलिख लो इसी परकार तिरभूज p c d और चतुरभूज d c x y दोनो एक समान base और एक समान base d c और दो parallel या फिर हिंदी में लिखो भाई हाँ दो समानतर रेखाओं x y और c d के बीच में इस्थित है ठीक है समझ गए ना लिखो इसलिए तिरभूज p c d और चतुरभूज d c x y ये दोनों एक समान base d c है ना ये समान base d c और between same parallel line x y and c d मतलब इसका ये हुआ और एक समान समानतर रेखाओं के बीच में इस्थित है जितनी बार बोलेंगे उतनी तरह की परिभास आपको सुनाई देगी क्योंकि ये परिभास आपको बना के लिखना है इसमें कोई जरूरी नहीं कि आप same to same जो हमारे मुह से निकल इस चत्रूज का भी बेस है और P dc या फिर cpd या फिर P cd इस तिर्बुज का भी बेस है तो वहीं चीज महां पे लिखा गया है ठीक है इतना समझ गए ना बच्चा तो अगर इतना आप समझ गए ऐसी condition बन रही है तो आपका जो तिरभूज का शेतर पाल लेओ क्या होगा लिखो यहां पर इसलिए इसलिए area of area of pcd equal area of pcd equal half area of cdxy लिखो area of cdxy या फिर dcxy area of dcxy ओके कोई दिक्कत नहीं किसी को न लिखे लो फटा पर नोट करते चलो बच्चा यह हो गया आपका question नमबर सीकेंड देखो मिस्टर मुन्ना चोधरी क्या चाहते हो तुमें बलाक कर दें मार कमेंटे पर कमेंटे टेंडा करें हो मैं सबका कमेंट देख पा रहा हूं लेकिन पढ़ाई कर लो पढ़ाई कर लो बेहतर होगा यह बहुत आसान नहीं है जिनको नहीं समाझ में आरा चैनल सब्सक्राइब करके रखना है आप सबस्क्राइब करके रखना है जो पिछले चैप्टर नहीं देखे हैं उनको समझ में कम आ रहा होगा क्योंकि जो चोटे-चोटे कंसेप्ट होते बहुत सारी चीजे वह नहीं समझ में आप नहीं आएंगी क्योंकि वहां पर कर लो इसको आराम से पढ़ोगे बड़े प्यार से आएक एक दम पानी हो जाएगा उसके लिए आप प्लीकेशन डाउनलोड करिए और वन से 10 तक का पूरा कोर्स उसमें है अप्लीकेशन में ठीक है अप्लीकेशन का नाम भी वही है जो चैनल का नाम है पी बी आर एस्टड भी इस पेलिंग ध्यान से देख लो सर्च करोगे मिल जाएगा चलो यह आपके दोई क्वेशन हो गये ना तो भाई आओ बाबु हो आप क्या करोगे दोनों को जोड लोगे क्या करोगे बाई एडिंग फ़श्ट एंड सीकेंड एक्वेशन चलो फटा फट जोड़ो इनको दोनों को जहां आप जोड़े फटा फट वही आजाएगा जो आपको लाना था देखो मैं बताता हूं वह कैसे आजाएगा पता है आपको देखो वह इसलिए आजाएगा क्योंकि इसमें है कुछ खास वह क्या देखो भाई कहां गए PCD न इधर देखो PCD और इधर अब बना था APB बना था ऐसे कुछ बना था रुको मैं देखता हूं हाँ तो भाई अगर तुम इसको जोड़ दे रहे हो इसको जोड़ दे रहे हो तब तो पूरा-पूरा यह सीधा-फिदा जुड़ी जा रहा है बाकि आपका इस साइड का थोड़ा-थोड़ा बच रहा है है ना और वो तो उधर साइड बराबर है ही DCXY के और मुझे लग रहा दोनों उसी के बराबर था का DCXY अरे DCXY तो छोड़ दो तुम DCXY का मतलब यह आधा चतुरभूज और इधर वाला जो था ABXY यह दोनों मिला के सब पूरा कंपलीट नहीं हो जा रहा है हो जा रहा ना तो लिखो समी करन एक और दो को जोड़ने पर बाई एडिंग एक्वेशन फाइस्ट प्लस एक्वेशन सिकेंड ओके तो भी यह दोनों एक्वेशन कर दो बाबू चलो चलो क्या था पहला मुझे देखने दो APB then PCD लिखो APB APB यह पहले था आभी कुछ दर पहले आपने देखा था प्लस ट्रैंगल PCD इक्वल कितना आया था एक बटा दो ABXY ठीक है और इसमें क्या जोड़ना है एक बटा दो DCY X एक बटा दो DCYX इतना सब कुछ किलियर है उधर मुझे लग रहा DC के बाद बाहर थोड़ा चला गया तो कोई दिक्कत नहीं मैं थोड़ा इसको इधर घुमा देता हूँ चलो आप देखलो फटफट फट फट बस बिल्कुल टेंसन मतलो एक दी पैसे का चलो पहले इनका सलूसन देखलो बाकी उधर देखना जो छूट रहा है को इस चन बाद में दिखा दूँगा चलो तो भी आहो बाबू हो अगर आप इसको जोड़ोगे APB APB और यह CPB D स्वरी CPD तो यह कुल मिला के जूड़ के एक हो जाएंगे और बराबर एक बटा दो ABXY है जो ABXY और यह CDXY दोनों जूड़े का तेक चतुरभूज बन जाएगा तो इस तरह से आपको आपको आजाएगा जो आप निकालना चाहते थे किया निकालना चाहते हो बताओ कि बन fb दान यह pcd equal ओध ईक तो यह बन जाएगा एक बटा दो अरे बहीं जोsight जो आपही दिखो नता लुसत है area of a b c d area of a b c d बस हो गया आपका अंसर आगया यह चलो लिख लो इसक्रिंसाइट ले लो उसके बाद आगे बढ़ते हैं attention मतलो सब कुछ ले लो चलो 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 चल दिखरो यह आपका इसक्रिंसाइट इसमें का कुछ न का कौन सा था यह फास्ट पार्ड था तो बच्चा बिल्कुल भी आप अंसर मतलो बावु हां चलें आगे बढ़ें चलो ठीक है विल्कुल मस्त है सब कुछ मस्त है एक्दम ललन टाफ है जी से बोलते ना चलो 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 इस तरह से देख लो वाई एक्स समाझ है ना वागल में जागा नहीं नीचे लिखा बाकि वागल नहीं रहेगा तो नोट कर लिए यह आपका फाइस्ट पार्ट था कुछ नंबर चार का पाहला भाग था इसमें दो भाग है इसक्रिंसाट ले लिए हो तो मैं मिटा दूं अगर नहीं स्क्रिंसाट लिए तो वीडियो रोको रों करके तुरंद नोट करो फटा फट चलो चलिए इसका आप सीकेंड पार्ट देखिए पर यह साथियों जैसा कि आपको पता है इसका पहला पार्ट अभी अभी कंप्लि इसी चित्र में पी समांतर चतुरभूज ABCD के अभ्यंतर में इस्थित कोई बिंदु है अभ्यंतर का मतलब वोता बीच में या मद्द में ठीक है जो चतुरभूज ABCD बना था उसके बीच में मद्द में कहीं इस्थित है एक बिंदु है जिसका नाम क्या पी है ठीक है तो क पहला का अंसर आया था। जितना हमें प्रूब करना था उसकी सहायता से हम दूसरे वाला प्रूब करेंगे ठीक है। उसको हम लिखके रखेंगे। तो ये हमारा इक्वैसेनित नमबर 3 बना था, अब य économ Auf killed नंबर 3 बना था ये। करेंगे एक रचना करेंगे जिसका नाम आप लिख लीजिए पी क्यों ठीक है ओके अब ध्यान देना इस पी का यूज अब ऐसे बहुत कम जगा होगा जहां होगा आप करेंगे अब ही आपने देखा होगा क्या देखा था कि जब कोई दो समान समान धर लाइन हो और उनके बीच में यह रही मतलब जैसे यह एड यह वह इसे हैं कि आतना कर दो कुछ एटगा यह ंंकुल वह कि ए मुव्यगा आप यह प्रिज़ा आप यह चीत्र मैंने थोड़ा ज्यादा ऐसे कर दिया इसलिए आपको ऐसा लग रहा होगा तो यह भाई यह लाइन ऐसे खीचेंगे तो एडी और पीक्यू दोनों क्या समानतर है जब कोई दो तो ऐसी समानतर लाईने हो इंके बीच में क्यों दिर्भूज बन रहा हो देखाऊ कि दिर्भूज बन रहा कि आपके नर्ट फर्मूला एक क्वेक्ट होता है वो क्या होता है कि जो तिर्भूज का छेतरफल होता है वह चतुर बूज के शेतरफल के आधे के बराबर होता है तो आप लिखेंगे तिर्भूज तिर्भूज अपिडी ठीक है तिर्भूज ए पी डी यह यह तिर्भूज एपी डी इससे नहीं मतलब अभी अभी पीस मतलब आप इसकी बात कर रहा हूं दे हाने ना तो है आप क्या लिखेंगे तिर्भूज ceremony का झ्हेत्र ओके लिखो तिर्भूज ए पी डी इसके उपर थोड़ा सा एक चीज लिख लेना रचना या कांस्ट्रक्शन ठीक है रचना या कांस्ट्रक्शन लिख लेना आप लोग लिखना रेखा ए डी के समानतर पी क्यू खींचा ठीक है रेखा ए डी के समानतर पी क्यू खींचा इसे लिख लेना बाबू ठीक है उपर रेखा AD के समानतर PQ खींचा Q फार कुइन ठीक है अब तिरभूज APQ का जो शेत्रफल है वो किसके बराबर होगा बाबू बराबर 1 बटा 2 चतुरभूज पूरा पूरा APQD ठीक है APQD लिख लीजिए APQD यह आपका equation number हो जायागा 3 तक हुआ था यह चाओ था हो गया इसमें किसी को कोई डाउट है तो बताओ नहीं ना कोई डाउट नहीं ना अब इसी परकार समझना अभी हमने सारी कहानी सिर्फ यहीं तक किया है एक बार फिर से समझिए APQD यहीं तक किया है अब यह एधर साइद में कोई बात नहीं कर रहे हैं लेकिन अब इसको भी लेंगे यह थोड़ा जादा बढ़ा दिखरा होगा आपको ना जादा बढ़ा दिखरा है वर यह अाधाा है ठीक है यह थोड़ा ऐसे लंबा खीचना था यहां तक आता चितरा आपकी किताब में देखो थोड़ा अच्छा बना होगा है ना तो भाई यह आधा चतुरभूज है यह आधा है देखने में आपको भले आधा ज्यादा यह लग रहा है लेकिन आधा आधा है ठीक है अब समझोगे तो समझ में आएगा बाबू कामेंट के चक्कर में ना पड़ोनीट समय नहीं आएगा ठीक है इसी परकार लिखिए चतुरभूज PQCD में ठीक है यह यह फिर ऐसे भी कर सकते हो पीबी Cq में ठीक है इसी परकार पी बी सी क्यों में इसमें भी बिल्कुल ऐसे ही हो जागा क्योंकि इसमें भी क्या है एक तिर्भूज में ज किसे को डाउट नए अब देखो समझना प्रिया साथियों अब इनी क्वेसं जो चार और पांच बना है ना इन दोनों की सहायता से हमें काम करेंगे इनको दोनों को जोड़ देंगे लिखिये आप लिखिये हिंदी में लिखिये समीकरण यह लाइन ऐसे मैं खीच दे रहा हू यह लाइन देख लो अब इसमें कन्फ्यूज नहीं होना उदर का लाग इदर का लाग है समी करण चार दन यह पांच इन दोनों को हम जोड़ देंगे अब यहां पर समझना चार नंबर में है एपीडी इसमें है पीबीसी तो यह दोनों जोड़ जाएंगे लिखो एपीडी धन तिरभूज पीबीसी बराबर इधर वाला भी जोड़ जाएगा हाफ एपी क्यूडी और इधर हाफ पीबीसी क्यूड ओके लिखो एक बटा दो एपी क्यूडी इधर नहीं दिख रहा होगा तो मैं दिखा दूंगा बिल्कुल टेंसन मतले ना दिख तो रहा भईया पूरा दिख रहा न बाबु आहां दिख रहा है अब लीको थोड़ा इधर सलूचन करूंगा बाढ़ मैं आपको पूरा दिखादूंगा आप कहीं जाना नी टेंसन मतले न बिल्कुल बाद में एक नजर में चलो इं दोनों को जोड़ना है जो भाई देखो समझ न मैंने आगे वाला बराबर का एक हिस्सा इधर का है एक बराबर के उधर का है तो बराबर के इधर का जो चौथा समीकरण का था APD मैंने लिख लिया पाच्वे समी करण का भी बराबर की इधर वाला लिख लिया इस समी करण का मैंने यह लिख लिया अब इसका भी यहां लिखेंगे एक बटाद दो PBCQ अब एक चीज़ यहां देखना यह दोनों तिरभू जुड़ गए बहिए यह चत्रभू जुड़ रहा है APQD और यह PBCQ तो जब यह दोनों चत्रभू जुड़ेंगे तो बड़का वाला बनने जाएगा जरा सोच के बताओ बड़का वाला बन जाएगा ना बाबू बन इसको तो जैसे है ऐसे ही रहने दो इसमें तो जुड़के कुछ नया बनेगा नहीं लेकिन उधर वाला यह दोनों चत्रभू जुड़ जुड़के A B C Q C D बन जाएगा A B C D बन जाएगा ठीक है तो हम इसे लिखेंगे तिर्भूज A P D धान तिर्भूज P B C इक्वल यह हो जाएगा आपका क्या पूरा-पूरा A B C D जो हमें सिद्ध करना था ऐसा कर सकते हैं कि नहीं या फिर इसे यह भी एक काम कर सकते हो क्या जरत थोड़ा समझना A P D और P B C है न भाई यह चीज तो अभी कहीं और भी आया था एक नजर देखो पीछे कहीं आया था ना यानि इसको हम जो सिद्ध करना था वही लिख सकते हैं P B C और A P B यह जितना प्रूब करना था यह इ इसे देखो लिखो A P B धन यह आपका P C D कैसे इसको लिख रहे हैं अभी थोड़ा समझना में बता रहा हूं इसको थोड़ा मैं छोटा फालिक देता हूं हां ठीक है थोड़ा छोटा लिख लो यह तिरभूज A P B जैसे यहां पर लिख रहा था एरिया बराबर वह ऐसे भी नहीं रुख जाओ देखे इसको मैंने एक दिम क्लियर कर दिया अब यहां से आपको समझ में आ गया होगा बिटा देखो यह दोनों जब जूड़ेंगे तो पूरे पूरे कंपलीट बड़े बाले चतुर्भूज के बराबर हो जाएंगे बाइस सी बात है यह चतुर्भू दिवे गालिक होगे सभी करण 3 और 6 से ठीक है यह झेह और यह समीकर्ण 3 है आप नेचे लिखेंगे फटा फटो लिके यह समी करण 3 और 6 से फांट फटापर लिखें लिखें लिके यह समी कर आँदो आए अच्ट även इवना है तीक है वह भी था लिकिन इसका मनें मान रखक तो इससे आप फाइनल मान सकते हो ठीक है ओके डन तो अब लिखो सामी करण तीन वा छे से ठीक है तीन और छे से जो आंसर लाना था वही लिखती जिए लिखिए एरिया आफ APD वाइचे में क्या है यही तो है APD धन एरिया आफ यह PBC और बराबर हाफ ABCD हाफ ABCD के बराबर यह है इसको लिख लो area of a p b और धन area of a pc d ठीक है और हमें लगता है यही तो सिद्ध भी करना था ना नीचे लिखते जी हैंस प्रूब्ड आता हैं सिद्ध हुआ क्या हुआ सिद्ध हुआ हैंस प्रूब्ड टिकर डन लिख लेजिए मैं सामने से हड जाता हूं वीडियो करों करके स्क्रेंश लेजिए कोई डाउट है तो बताइए देखे कोईश्चन थोड़ा सा दिमाख वाले हैं मैं एक नजर में पूरा दिखा देता हूं आप देखिए एक नजर तो याद रखना exercise 9.2 और last question है आज question number 6 ठीक है उसके बाद आपका 9.2 खतम 9.3 शुरू होगा question देखिए बहुत आसान है बिलकुल कहानी जैसा है कहरा कि एक किसान के पास PQRS के रूप का एक खेत था उसने RS पर इस्थित कोई बिंदू A लिया पहले परसन को पढ़ ठीक है उसके बाद आगे कहता है खेत कितने भागों में विभाजित हो गया जब उसने ऐसा किया तो खेत कितने भागों में बट गया और इन भागों के आकार क्या है वो भी बताना है कि तिरबुजा आकार भाग बने है या फिर चतुरभुज के आकार के बने है किस आकार क करने लेडी जh wona चाहती है और तो बराबर बराबर भागों में बोन अगर चाहती है तो वो एसा कैसे करें इसका समधान疑 करना मैं पहले इसको फिगर बनाएंगे फिगर के अधार पर ही कुछ होगा इसमें कुछ ज़्यादा लिखना है नहीं सिर्फ और सिर्फ समझना है ठीक है? देखें खेत है तो खेत आप लोग सभी देखें हैं ऐसा तो है नहीं कि कोई खेत ना देखा हो कहत का मतलब मैदान फिल्ड जैसे होता है न? कह रहा कि PQRAS के आकार का है PQRAS के आकार का मतलब यह है यह कोई भायस बैल के आकार का नहीं भाई PQRAS 4 क्यों दिया है क्योंकि चतुर्बूज के आकार का है तो हम माल लेते हैं कि किसान का खेत कुछ ऐसा है यह क्या है इसका फिगर है इसका नाम हो गया PQRAS इतना ठीक है या फिर इसका नाम आप कुछ और तरीके से भी लिख सकते हो आर को इधर लिख दो या इसको उधर लिख दो कैसे भी कर लो आप यह ऐसे कर लो ठीक है PQRAS डन ऐसे लिखा था मैंने ठीक है मैंने खेद बना लिया कहरा कि उसने आरियस पर इस्थित कोई बिंदू ए लिया और उसे पी क्यू से मिला दिया तो आरियस पर इस्थित कोई बिंदू माल लेते हैं ए ले लिया कहरा फिर उसे पी क्यू से मिला दिया लो हमने वो भी कर दिया जैसे कहरा वैसे करना बहुत आस फुस्चा है पहला दूसरा डालके लिख दे रहे ठीक है तो आप लिखोगे बाबू कि खेत तीन भागों में एफ भी बाजित हो गया थीक नहीं समझ में आरहा भी बता रहा हूं कैसे एक, दो, तीन सिम्पल सी बात है नाम लिख दो इनके A, B, C, तीन भाग बन गया न खेट तीन भागों में विभाजित हो गया अगर कोई doubt है तो मुझे बता दो ठीक है आगे बढ़े खेट तीन भागों में विभाजित हो गया अगला अगला परसन क्या कह रहा है इन भागों के आकार क्या है तो भाई इसको भी लिख दो All Parts are like a triangle तीन पागों में विभाजित हो गया उसके नाम भी लिख दो विभाजित हो गया लिख दो ऐसा ऐसे तिर भूज कौन कौन तीन भाग भाई लिखो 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 पिए डिटो और एक लिख लो तिर्भूज पी एैस और तिर्भूज प्यू ए आर प्यू ए आर यह क्या है उस खेत के तीन भाग है जिन में यह विवाजित हुआ है ठीक है आप इनका नाम अलग तरीके से भी लिख सकते हो मैंने ऐसे पिए-ए-फ लिखा ऑप यसे भी लिख सकते हो वह अपना अपना तरीक ओप फिर एस पी लिख सकते हो ठीक है है कि आगे कह रहा है कि हां खे इन भागों के आकार क्या है आप लिखो गघ्ली shape are like a triangle हिंदी में लिखेंगे सभी भाग सभी भाग तिर्भूज आकार के हैं क्या हैं तिर्भूज आकार के हैं हिंदी इंगलिस दोनों बता दे रहा हूं ठीक है समझ गए ना बाबू अगला कह रहा है कि वो किसान बराबर बराबर भागों में गेहूं और दाले बोना चाहती है तो ऐसा कैसे करें भाई बराबर बराबर भागों में वो बोना चाहती सिर्फ दो फसल कितनी फसल दो एक में एक गेहूं एक दाल लेकिन यहां पर तीन भाग हो गए हैं तो भाई यह डेर डेर कैसे करेंगे यानि कैसे वो बोई किस भाग में गेहू बोई किस में डाल बोई जिस्से की बराबर बराबर गेहू और बराबर बराबर दाल पैदा हो मतलब उसका चेटरफल बराबर होना चाहिए तो देखो बाबु आपको ये चीज diagnostic मालूम है क्या मालूम है अगर कोई दो रेखाएं आपस में पैरलल हैं समानतर हैं उनके बीच में कोई तिर्भुज बनता है कोई दो रेखाएं आपस में समानतर हैं उनके बीच में कोई तिर्भुज बन रहा है तो जो तिरुबुज का चेत्रpल होता है वो चतुरुबुज के चेत्रpल के आदे के बराबर होता है तो यहां पर यहीं हो रहा है पेक्ई बदाना नहीं समझ मेरा मैं दिखादो अलग से यहां देख लो छोटा सा मिटा दूगा ठीक है देखो बहिए ऐसे मैं समझो मैं यह कहना चाहता हूँ मैं यह कहना चाहता हू deja haa कि बलो ऐसा हो रहा है कि नहीं हो रहा है यहां पर क्या है यहां पर यह अच्छा लाश्ट हो रहा है ठीक है ठीक है डॉन ठीक है ओके यह क्या है यह क्या है यह क्या है यह क्या है और यह क्या है और यह क्या है और यह क्या है यह समांतर लाइन है और उन्हीं बेस पर क्या बराबर हो जाता है हाफ और चत्रभूज के छेत्रपल के बराबर तो नीची आप लिखो इसमें नीची आप लिए यह चीज समझने वाली है सब कुछ लिखा नहीं जा सकता है अपर ठीक है समझते चलिए अगर जाहें तो आप तिर्भुज पी एक्यू ठीक है बराबर लिखो एक्वल हाफ कि एरिया आफ पी प्यू आरेस है नहीं ठीक है ठीक है ना बाबू यानि जो इतने का छेत्रफल है वह आधे चेत्रफुजी के छेत्रफल के बराबर है तो आएसी इस्तिती में आप क्या करोगे आएसी इस्तिती में आप क्या करोगे भाई सीधी सी बात है कि अगर यह हम मानते हैं पूरा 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 अगर इसका चारंग मिलता है इसका भाग का तो दो इसका है बाकी एक एक इसका है अगर समझ गया ना यानि इसमें जो चीज बोया जायाएगा इतने में वह आधे के बराबर होगा पूरे अगर अगर आधे में यह दोनों है यानि तीन तिहाय हिंसा हो गया आशा समझ लो इस तिरभूज में जितना आफासलों बोएगी यह जो बड़ा वाला पी एक्यू इसमें वह पूरे खेत का आधा के बराबर होगा तो आपनी चे लिखिये किसान को गेहूं और दाले बराबर बराबर भाग में बोने के लिए तिरभूज पी एक्यू वाले भाग में गेहूं दिखलो तिरभूज पी एक्यू वाले भाग में गेहूं बाकी सेस तिरभूज पी एस और तिरभूज क्यू ए आर में दाले उगानी होगी ठीक है एक बार फिरते सुन लीजिए किसान को गेहूं और दाले बराबर बराबर और भाग में उगाने के लिए तिर्भुज P A Q वाले भाग में गेहूं बाकि से तिर्भुज P S A और Q A R वाले भाग में डालें उगानी होंगी या फिर या फिर दूसरा अपसन भी है दूसरा अपसन भी है लोग कहेंगे नहीं हम इसमें ही गेहूं क्यों उगाएं कोई तिक है अथवा किसान को बराबर बराबर भाग में कहींँआ ळाले हुगाने के लिए हैं कि दिर्भुझ पी एक वाले भाग में दाल याद रहे पिछले वार में वहें फिर्फ। पी Aq में यहूँखाया थ 아니라 थे लौनोंभागा पे-स-ए तथा क्यों ए- everyone में गेहूं उगाना होगा ठीक है समझे गए ना तथा से दोनों भाग इसमें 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 दाल हो गया दन तो इस तरह से आपका नाइन पॉइंट पूरा कमपलेट हो गया अगर कोई डाउट है आप कमेंट करके बताएए कहरा कि किसी बृत्त की एक जीवा जीवा मतलब कॉर्ड बृत्त की तृज्या के बराबर है यह जो जीवा है वह बृत्त की रेडियस के एक्वल है करा कि जीवा द्वार लगू चाप के किसी बिंदू पर अंत्रित कोण ग्याद कीजिए तथा दिर्ग चाप के किसी बिंदू पर भी अंत्रित कोण ग्याद कीजिए कहने का मतलब यह कौण का मतलब एंगल और चाप का मतलब आर्क एरसी ठीक है यह इनका इंगलिस मिनिंग हुआ आईए समझते हैं सबसे पहले हम यह समझते हैं यह लगूचाप क्या होता बहिए चानते हो पहले सको डीटियल में बता दे थोड़ा सब तब फिर हम आगे बढ़ेंगे जिसे माइनर आर्क बोलते हैं क्या बोलते है माइनर आरक पैनले तो यह समझ लीजिए और यह दिर्ग चाप दिर्ग चाप क्या है जैसे कोश्चन में चर्चा हुई है जिसे मेजर आर्क बोलते हैं ठीक है तो यह आपका क्या है यह जो फिगर आपका दिख रहा है यह दिर्ग चाप मेजर आर्क का है यह आपका लगु चाप का है यह माइनर और कपीघर है जो मैंने बनाया है ठीक है और यह आपका फुल है इसमें लघू और तिर यानि माइनर और मेजर आर्क दोनों है तेखिए यह जो बीच में लाइन गई है पी क्यू ना पीक्यू के ऊपर जितना भी बना है वो क्या है वो major arc है आपका इस पर जो एंगल है वो A है समझ रहे हो यह देखो PQ है ना यह यह एक जीवा थी chord थी तो इस जीवा यह निए chord के ऊपर जो यह जो भी चीज़े बनी है वो क्या है वो आपके major arc में है ठीक है और यह नीचे यह क्या minor arc में है यानि इस चित्र में अगर आप देखो तो PQ के नीचे जो एंगल बन्दा यह क्या माइनर आर्क में है समझ रहो इसलिए मैंने मेजर आरक और माइनर आर्क को अलग अलग दिखाने की कोसिस किया है ना उमीद है कि आप समझ गया हूंगे तो इनको हम मिटा करके अब मुख्य कोईश्टन की जो टॉपिक है उन पे चलते हैं ठीक है सबी बच्चे लिख लिजिए कुछ बच्चे कमेंट के पीछे बहुत परिसान है देखो बटा पढ़ लो ठीक है नाम नहीं बोलूँगा आज में किसी का इस क्लास में जिनको पढ़ना इमांदारी से पढ़ेंगे कमेंट में सब का देख रहा हूं जैसे मैं रोज आपका नाम बोलता हूं उसी तरह से मैं देख रहा हूं लेकिन आज नहीं आज सिर्फ पढ़ाई होगी बस कोई डाउट है कमेंट करो सर बताएंगे आज आए अब इसमें हम इसको सलूसन पर चलते हैं नीचे दिख रहा होगा उमीद है आप लोग बताओ कमेंट करके यहां तक दिख रहा ना बेटा दिख रहा ना आप यहां लिखोंगे जो भी चीजें क बराबर ओपी ये क्यों बराबर है क्योंकि ओपी इस ब्रित की की त्रिज्या है रेडियस है और पी क्या है जीवा है यहां यहां पे गृड़िए न आप ग्याद करना है इंगलिस वाले लिख लिजिए एंगल आन मेजर आर्क एंगल आन मेजर आर्क इज एंगल एक्वल कुश्चन मार्क ठीक है और अगला इसमें नीचे और भी लिख लिजिए एंगल आन माइनर आर्क इज एंगल बी एक्वल कुश्चन मार्क ठीक है हम हिंदी म आप लिख देंगे लिखिए दीर्ग जाब पर बना कोण अ यह ग्यांद करना है यह मैं हिंदी में लिख दिया उसी को मैं इंग्लिव में बताया था ठीक है लग चाप पर बना कोण एंगल भी इक्वल यह हमें दोनों को फाइंड करने है ठीक है डन इसमें किसी को कोई दिक्कत कोई परसानी नहीं आई यह देखते हैं आप क्या करेंगे और बाकी चीज़ें आप समझ गए अब लिखिए इसमें चूंकि पी क्यू बराबर ओपी बराबर ओक्यू है बहिया हो यह ओपी और ओक्यू सब क्या हतिर क्यों यह दिया है क्योंकि तिरिज्जा जै जीवा के बराबर दी गई है इसमें पी ओ की 42 30 के maximize क्यों आप देखें इनकी भूजाय आपस में बराबर हैँ बराबर क्यूं है यह दिखने का पहराता जो और जीवा के बराबर है तो vist suppress jury इन दोनों तिरिज्याओं के बराबर हो गई तो यह तीनों बराबर हो गई अगर यह तीनों बराबर हो गई तो equilateral triangle बनाना संभाहतर बनाना और संभाहतर बुझ की जब तीनों बुझा बराबर होती है तो उनके ऑप लिखते सकते हो ना तो आप आप रहा पिलिक सकते हो का इफ लिए I aB eo Sir P एकको experiments क्या है अप आप 276 और भी चाहथ सकते हो या फिर ओ सकते हो या फिर हूर किस लिखे Association other teacher 3 أ thats के लेकिन हमें जरूरत carbon कीए इसल्य है मैंने इसी को लिखा है ठीक है वरेकर फ्रिष और नृस्द के ऊसरी संभाहcape tak को इसे भी व्रितने जो केंद्र को बनता है वो ब्रित के बने कोला का दो बढ़ा था आपने तो हम इसे ऐसा भी कर सकते हैं कि अध्यीज को इस पूर्ण के दोगुना दिखा सकते हैं आई यह मैं दिखाता हूँ इसको नीचे के दो गुना के बराबर है यह पर्मिय 10.8 में आपने पढ़ा था ठीक है तो बैटा पी ओ क्यू इसका मान साथ हंस दिया है कैसे दिया अभी अभी लिखा था इक्वल टू एंगल पी एक्यू यहां से अगर हम निकालें तो यह तीस अंस आजाएगा इक्वल एंगल पी एक्यू पोलो आ जाएगा की नहीं भी यह दो से इधर जाएगा तो भाग हो जाएगा इतना तो हल करी लेते हो आप नाइंध में पहुंचे ओ छोटे बच्चे तो हो नहीं यहनी हमें पी य्क्यू कितना प्रस अगया साच हांस का गया जिनको ना श्मघ में आइब ड़ा इसको थोड़ा हम से देख लो देखो यहो आप केवल पी अ क्यू अन्क तो बह्या हो जब यह यह पी था ना यह 2ह आएगा जब तो गया अब हम यह कोंड भी निकालेंगे जो माइनर आर्क पर बन रहा है ठीक है नजरे गड़ा के रखिए गजाई अगा नहीं आई यह देखिए अब हम दूसरे वाले पर चलेंगे जो हमें एंगल भी निकालना है यहां पर थोड़ा समझने की जरूरत है माइनर आर्क मैंने से बताया था लगूचाप पर जो बना कोड है यानि माइनर आर्क वाला पीबी क्यू के लिए हम पहले पी ओक्यू का रिफलेक्स एंगल निकालेंगे रिफलेक्स एंगल मतलब होता ब्रिहत कोड ठीक है यहां थोड़ा समझना अब हमें यह फाइंड करना यह यह ठीक है य जहां मारा जा रहात यह यह जो पी ओक्यू का बाहरी कोड़ी प्रकार से ब्रिहत कोड़ी से बोलते हैं उसे निकालेंगे ऐसे समझ लो कि यह क्या है पूरा-पूरा 360 होता है कहीं पूरा-पूरा गूम जाओ तो 360 हो जाता है तो भाया हो यह इतना तो हमने कर लिया है इतना कर लिया या इसमें देखो यह कि नीचे वादा थोड़ा सा कर लिया न तो ऊपर का पूरा-पूरा भी बचा यह इतना बचा इतना इतना बचा है तो क्या करेंगे इसको निकालने के लिए 360 में से इसको घटा देंगे क्यों कि खेए 360 सही ही तो कम हुवा न यह टो आ यहां पर लिखिए रिफ्लेक्ष अंगलाफ विओ कौल घिक है कि अ 6030 को 50 को फटा लेंगे किसका है यह P O Q का है ने हैं आप लिखते होंगे पी ओ bill 300 घटाओंगैं तो 300 आज आएगा यानि पी ओ क्यू कमांद कितेने आगया 300 आ गया है यह आप सब को पता है कि अभ इसको बहों से कर लेंगे रिफिलैक्स एंगल आप उक्वल टू इंक्वी क्यो जैसे अभी तक करते आये हो, जो बृत के केंद्र पर मना कॉंड होता है, अब नीचे आप लिखेंगे, पी-ओ-क्यू का पी-ओ-क्यू का बरिहत कोण वही लाइन लिख देंगे फिर से ठीक है बरिहत कोण एंगल पी-ओ-क्यू ठीक है डन इक्वल टू एंगल पी-बी-क्यू यह आप सब को पता है परमिए दस-दस अमलो आठ में आप पढ़े हो कि जो केंदर पर बना कोण होता परधी पर बने कोण का दूगना होता है आप सब को पता है इस कमान रख दो बैटा यह क्या है 300 है इक्वल टू एंगल पी-बी-क्यू यहां से ही जब इधर आएगा तो यह भाग हो जाएगा आप सब को पता है 150 एंगल पी-बी-क्यू यहीं पी-बी-क्यू कमान कितना आ गया 150 अंज हमें यही तो निकालना था ना यह देड़ सो आ गया और यह यह निकालना था यह भी आ गया था भी बस हो गया कोईश्चन नमबर खतम हो गया यह डन कोई डाउट है तो बता दीजिए यह क्लास बहुत ही चोटी होगी आज क्योंकि आप लोग इससे जदा पढ़ते नहीं हो क्लास को सेर्वर नहीं करते हो कल हम बहुत सारे कुश्चन जो बचे हुए सब करवा देंगे ठीक है तो बहुत-बहुत थैंक्यू आप सभी को अग